हेलो दोस्तों, वेलकम. इस वीडियो में हम कक्षा 8 गणित के आठवें चैप्टर बीजीय व्यंजक एवं समीकरण इसकी प्रश्नावली 8.3 करेंगे। इस प्रश्नावली में 5 प्रश्न हैं, सभी को इस वीडियो में हम करेंगे। और इस चैप्टर के बाकी वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं। देखो, ये पूरी प्रश्नावली व्यंजकों के गुणनफल पर आधारित है, यानी हमें गुणा करना है इसमें। तो जैसे पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, इसमें भी हमें गुणा ही करना है। तो यहाँ पर है कि निम्नलिखित युग्मों में प्रत्येक के व्यंजकों का गुणन कीजिए, तो इनमें हमें गुणा करना है। तो ओके, यहाँ पर है पहला 4p, इसका गुणा करना है q प्लस आर से। देखो दोस्तों, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात समझिए, यहाँ पर मैंने ब्रैकेट क्यों लगाया है। देखो ये ब्रैकेट यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बिना ब्रैकेट के क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो जब भी हमारे पास कोई दो पदी यानी एक पद से बड़ा होता है, जैसे 4p देखो तो ये केवल एक ही पद है, लेकिन अगर q प्लस आर देखें ये दो पद है। दो पद कैसे? देखो q प्लस आर है तो यहाँ पे प्लस क्या करता है कि पदों को अलग करता है, यहाँ पे बीच में प्लस लगा हुआ है तो ये दो पद बन गए हैं। तो जब भी हमें इस तरह से द्विपदी या त्रिपदी, मतलब एक पद से जो भी आगे हो, जब भी उनका गुणा करना होता है तो हमेशा ब्रैकेट लगाते हैं। एक पदी जो यहाँ पर 4p है उसमें आप चाहें तो ब्रैकेट लगा दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बिना ब्रैकेट के भी ये चल जाएगा। लेकिन अगर द्विपदी है या त्रिपदी है यहाँ पे, तो हमें हमेशा ब्रैकेट लगाना होता है, ये ज़रूरी है। तो जब जब हमारे पास ये, जैसे आप देख सकते हैं q प्लस आर है, जब ये लिखेंगे तो हम ब्रैकेट लगाएंगे। A माइनस बी ये आप देख रहे हैं सेकंड वाले में, तो यहाँ पे भी ब्रैकेट लगेगा। तीसरे वाले में देखो a प्लस बी है तो भी यहाँ पे ब्रैकेट लगेगा। तो जब जब हम द्विपदी या त्रिपदी यानी एक पद से आगे, जैसे जिसमें दो पद हैं, तीन पद हैं, चार पद हैं, जब भी हम इनको लिखेंगे तो हमेशा ब्रैकेट लगाएंगे, ध्यान रखना, it's very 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 important. Okay, अब वापस इस गुणा पे आते हैं। देखो हमारे पास जब इस तरह से ब्रैकेट होता है तो उसके बीच में गुणा लगाने की वजह से ज़रूरत नहीं पड़ती है, यानी अगर यहाँ पर ये नहीं होता तो भी हम वही आगे करते जो हम अभी करने वाले हैं। कहने का ये मतलब है कि अगर ऐसा लिखा है, यानी ये थोड़ा पास में है, अगर मान लो कि ऐसा लिखा है तो इसका यही मतलब है कि इसका गुणा हम इससे कर रहे हैं और बाकी ये तो गुणा ही है, तो गुणा का चिन्ह लगा देते हैं ताकि ये पता चले कि हाँ भाई एक्चुअल में हम गुणा ही कर रहे हैं, क्वेश्चन गुणा का ही है। लेकिन जैसे मैंने बताया अगर आप ये ना भी लगाओ तो इसका मतलब है गुणा ही होता है। ओके ऑलराइट, तो गुणा हम कैसे करते हैं, यहाँ पे इसका गुणा पहले इससे करते हैं और फिर इसका गुणा इससे करते हैं, दोनों से। तो एक एक करके करते हैं। तो सबसे पहले 4p का गुणा होगा q से, बीच में प्लस है, ये प्लस आएगा, है ना, और फिर हम 4p का गुणा करेंगे r से और ये हो जाएगा Four P Q plus four P R, ये इनका गुणा हो चुका है, ठीक है। ओके, तो पहला पार्ट हो गया है। अब सेकंड पार्ट देखो। सेकंड पार्ट में हमारे पास है ए बी और इसका गुणा हमने करना है ए माइनस बी से। देखो कैसे, फिर वही प्रक्रिया कि इसका गुणा इससे करेंगे और उसके बाद फिर इसका गुणा इससे हमने करना है। तो जब ए बी का गुणा ए से करेंगे, यानी इसको चलो लिख देते हैं ए बी गुणा ए, इसके बाद देखो ये है माइनस और इसका चिन्ह है बीच में, इसका चिन्ह है यहाँ पे प्लस का, प्लस लिखा नहीं है बट हम प्लस मानते हैं इसे, यानी जब प्लस होता है तो इस तरह से लिखते नहीं हैं, बड़े प्लस है तो प्लस माइनस का जब गुणा करते हैं तो माइनस आता है, यानी ये माइनस आएगा। और अब ए बी का गुणा हम करेंगे किससे, बी से। अच्छा, ए बी का गुणा ए से किया तो क्या होगा, ए यहाँ पर दो बार है तो ए स्क्वायर आ जाएगा इंटू बी, माइनस लगा। और अब ए बी का गुणा बी से करेंगे तो ये अब यहाँ पर बी दो बार है तो बी का गुणा बी से करते हैं, आपको पता होगा कि घातें गुणा करने पर जुड़ती हैं, तो एक घात इसकी एक घात इसकी है तो एक और एक दो हो जाएगी। जैसे यहाँ पर हुआ एक घात इसकी एक घात इसकी, तो तभी तो एक ही घात दो आया, तो यहाँ पर ऐसे ही है और ये हो जाएगा ए बी स्क्वायर। तो बी सिंपल भाषा में अगर आप समझें तो बी एक इधर है एक इधर है, उनका गुणा किया तो ये दो बार हमने यहाँ पर लिख दिया है। ओके, थर्ड पार्ट यहाँ पर है ए प्लस बी, इसका गुणा हमने करना है सेवन ए स्क्वायर बी से, बी स्क्वायर से। तो यहाँ पर भी यही है कि आप चाहे इधर से देखो कि पहला इसका गुणा इससे करें, फिर फिर इसका गुणा इससे करें, और या फिर आप इधर से देखो कि पहला इसका गुणा इससे करें और फिर इससे करें, बात दोनों केस में एक ही है। तो यहाँ पर पहले गुणा होगा ए का इसके साथ, यानी ए गुणा seven A square B square, फिर ये प्लस है, यहाँ भी प्लस है, है ना, मतलब अगर मैं इस चीज़ की बात करूँ तो ये प्लस है, तो ये प्लस आएगा यहाँ पर, और b का गुणा इससे होगा, b गुणा seven A square B square, है ना। अब देखो ये सेवन आ चुका है। अब a एक बार ये है, दो बार ये, तो a कुल मिलाकर हो गया है तीन बार, है ना, एक बार यहाँ पर है, दो बार यहाँ पर है, तो ये कुल मिलाकर तीन बार हो गया है। ये फिर बी स्क्वायर है, ये प्लस यहाँ पर आया, और बी का गुणा इससे करेंगे तो बी एक बार ये है, दो बार ये है, तीन बार आ जाएगा, तो ये हो जाएगा सेवन ए स्क्वायर अपना एज इट इज आया, लेकिन बी स्क्वायर बी तीन बार आ जाएगा, एक ये दो ये तीन टोटल, तो इस तरह से गुणा हो गया है। फोर्थ पार्ट अब यहाँ पर है हमारे पास ए स्क्वायर माइनस नाइन गुणा फोर ए, यहाँ पर भी वही है, पहले इसका गुणा इससे होगा यानी ए स्क्वायर का गुणा फोर ए से, फिर देखो ये माइनस है तो माइनस और यहाँ पर तो प्लस है, प्लस का मतलब आप ये मत कहना कि सर इसका चिन्ह तो गुणा का है, नहीं, अगर मैं इस फोर ए की बात करूँ तो ये अपने आप में प्लस में है और प्लस माइनस का माइनस होता है, तो बेसिकली माइनस आएगा और नौ का गुणा है फोर ए से। अब यहाँ पर देखो फोर आ गया है, ए दो बार यहाँ पर है, एक ही है तो ए क्यूब हो गया, नौ चौको छत्तीस ए, ठीक है, ये भी समझ आ गया। और फिफ्थ पार्ट देखो तो फिफ्थ पार्ट में तो हमारे पास है P Q plus Q R plus R P, इसका गुणा हमने करना है ज़ीरो से, तो ज़ीरो से गुणा करके ज़ीरो आता है, ठीक। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है और यहाँ पे सारणी को हमने पूरा करना है, प्रथम व्यंजक, द्वितीय व्यंजक, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने गुणा करके, यानी इनका गुणा इनसे करके हमें यहाँ पर लिखना है। ओके, तो सबसे पहले हमारे पास जो फर्स्ट पार्ट है उसमें देखो तो यहाँ पर ए का गुणा हमने इससे करना है, तो गुणा कैसे करते हैं, तो एक एक करके, यानी ए का गुणा पहले इससे करो तो ये ए भी हो जाएगा, फिर ये प्लस है तो प्लस आएगा, फिर ये सी है तो ए का गुणा सी से करेंगे तो ए सी आएगा, प्लस फिर ए का गुणा डी से करेंगे तो ए डी आएगा, है ना। यानी हमने क्या किया, इसका गुणा एक सबसे किया एक एक करके। ओके, आप यहाँ पे उल्टा भी चल सकते हो, आप अगर ये बोलो कि सर इसका गुणा ही इससे हमने करना है, ऐसा नहीं है कि हम इसका गुणा इससे कर सकते हैं, बात एक ही है तो भी तो सेम ही मिलेगा आपको। अगर बी का गुणा ए से करेंगे तो भी ए बी ही मिलेगा, फिर प्लस करके सी का गुणा इससे करो, बात एक ही है। ओके, चलिए अब यहाँ पर जैसे ये है तो यहाँ पर हमने इसका गुणा इससे करना है, तो सबसे पहले आप चाहे इसको इस तरह से करो या फिर आप इसको इस तरफ से करो, बात एक ही है। x का गुणा इससे करेंगे तो क्या होगा, फाइव तो आएगा, ठीक है। अब देखो एक x इधर है और एक x इधर है, तो ये x दो बार हो गया है और साथ में ये y आ जाएगा, है ना। अच्छा, अब ये प्लस का चिन्ह यहाँ पे लगेगा। अब y का गुणा इस पूरे से होगा, तो y का गुणा इससे होगा तो पहले तो फाइव आएगा नंबर। अब देखो y का गुणा एक्स वाई से हो रहा है तो y अब दो बार आ जा रहा है, तो ये होगा एक्स वाई स्क्वायर, और इसके बाद अब बचा ये माइनस फाइव, ध्यान रखना चिन्ह बहुत इंपॉर्टेंट है, तो माइनस लगाया और पाँच का गुणा इससे करेंगे, पाँच पचे पच्चीस और एक्स वाई ये आ जाएगा, पच्चीस एक्स वाई, है ना। तो ये आ चुका है।
अब हमारे पास है ये, तो अब p का गुणा करना है एक एक करके इन सभी से। तो p का गुणा हम जब इससे करेंगे तो क्या होगा, सिक्स पी। अब देखो p एक बार ये है, दो बार ये है, तो टोटल तीन बार हो गया है, तो सिक्स पी क्यूब हो गया, माइनस आएगा यहाँ पे ये सेवन। अब फिर ये देखो ये p है और ये भी p है, तो ये p स्क्वायर हो गया। ओके, दोनों से दो से गुणा हो गया। अब तीसरे की बारी है, अब इससे गुणा करते हैं तो ये तो फाइव है, प्लस है, तो plus five P. Okay, fourth part, अब इसका गुणा करना है हमने इससे, तो एक एक करके करते हैं, पहले इससे करेंगे। तो देखो पहले तो संख्या आएगी यानी फोर। अब ये P दो बार इधर है और दो बार इधर है, तो P चार बार हो गया, तो P की पावर फोर, Q स्क्वायर है तो ये एज इट इज़ आ जाएगा। अब इसके बाद अब हमने इससे गुणा करना है, तो पहले तो माइनस साइन लगेगा यहाँ पे। अब देखो तो जब इसका गुणा हम इससे करेंगे तो देखो पहले तो संख्या आती है यानी फोर आ जाएगा। अब देखो पी स्क्वायर है, ये एज इट इज़ आ जाएगा, और क्यू दो बार इधर है, दो बार इधर है, तो क्यू चार बार हो गया है यानी क्यू पावर फोर, समझे? ओके, और अब हमारे पास ये है और ये है, तो इनका गुणा करते हैं। तो जब इसका गुणा देखो फिर वही बात है, एक एक से गुणा करेंगे हम, तो ए बी सी का गुणा हम पहले ए से करेंगे तो क्या होगा, ए का गुणा इससे करेंगे तो ए दो बार आ रहा है, है ना, एक तो ए बी सी में है और एक ये है, तो ए हो गया है स्क्वायर में, ए स्क्वायर बी सी, फिर इसके बाद प्लस आएगा। अब बी का गुणा करना है इससे, तो देखो बी स्क्वायर हो जा रहा है, तो ए सिंगल है, बी दो बार हो गया है और सी भी सिंगल है। अब सी का गुणा करेंगे इससे, तो अब सी दो बार है यानी ए बी आएगा और सी स्क्वायर है तो सी स्क्वायर हो जाएगा, और इस तरह से गुणा हो चुका है। तो आई होप आपको ये सब समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हमने यहाँ पे गुणनफल ज्ञात करना है, तो चलो इन पार्ट्स को वन बाय वन करते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास है ए स्क्वायर गुणा two A power twenty two गुणा four A power twenty six. तो सबसे पहले संख्याओं का आपस में गुणा करो जो आगे हैं, घा ये घात है, ठीक है, ये ये संख्या वैसी नहीं है तो इनका मत गुणा कर देना। मैं बात कर रहा हूँ इनके आगे जो संख्याएं होती हैं। तो देखो इसके आगे यहाँ पे तो वन है, तो उसको तो खैर क्या गुणा करना, ये टू एंड ये फोर है, चार दूने आठ, तो ये हो गया है आठ। अब हमारे पास ए है, सभी ए ए ए है, तो ए की घात दो ये है, ए की घात बाईस है, ए की घात छब्बीस है, तो गुणा करने पर घातें जुड़ती हैं। तो अगर आपको यहाँ पे दर्शाना है तो आप दर्शा सकते हैं। इस तरह से हमने सबको जोड़ दिया है और ये आ गया है एट ए पावर पचास, है ना, दो दो चार चौबीस छब्बीस पचास। और अगर आप डायरेक्ट ये लिखना चाहो अपने आंसर में तो लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो गुणा करने पर घातें आपस में जुड़ती हैं, लेकिन ये भी ध्यान रहे कि वो सेम चीज़ की घातें होनी चाहिए, यानी उनका आधार एक जैसा होना चाहिए। यानी अगर हमारे पास है ए की घात दो गुणा ए की घात तीन, तो गुणा करेंगे तो इनकी घातें जुड़ जाएंगी, ए की घात पाँच हो जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास है ए की घात दो गुणा बी की घात तीन, तो आप ये मत समझना कि यहाँ पे घातें जुड़ेंगी या कुछ होगा, इनका कुछ नहीं होगा, ये ऐसा का ऐसा ही रहेंगे। ओके, सेकंड पार्ट, तो ये है दो बटे तीन एक्स वाई, इसका गुणा है माइनस नौ बटे दस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। चलिए गुणा करते हैं। तो सबसे पहले तो चिन्ह का करते हैं हिसाब किताब। चिन्ह यहाँ पर माइनस है तो, और इसका चिन्ह यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या चिन्ह है, यहाँ पे प्लस है, लिखा हुआ नहीं है बट प्लस होता है, प्लस माना जाता है, तो प्लस माइनस का होता है माइनस, तो चिन्ह तो आएगा माइनस का। अब संख्याओं का गुणा पहले होता है, तो ये दो बटे तीन गुणा नौ बटे दस, मैंने इसको फिलहाल ऐसे लिख दिया है, अभी काटेंगे उसको। अब x, तो x यहाँ पर एक बार है, यहाँ पर दो बार है, टोटल तीन बार हो गया, यानी ये एक घात होती है, लिखा हुआ नहीं होता बट एक घात होती है, तो एक ये है और दो घातें ये हैं, तो दो और एक तीन हो गया वैसे भी अगर आप देखें। और y एक बार ये है, दो बार ये, तो y भी तीन बार हो गया है, तो ये तो हो गया। अब बस यहाँ पे थोड़ा सा और हमें कैलकुलेट करना है, तो दो पंचे दस और तीन तिया नौ, तो माइनस आएगा तीन बटे पाँच हो गया, और x की घात तीन y की घात तीन। Got it? Okay, third part, minus ten upon three P Q cube, इसका गुणा हम करेंगे six upon five P cube Q से, ठीक है। तो सबसे पहले चिन्ह लिखते हैं, तो ये माइनस है, ये प्लस है, प्लस माइनस का माइनस होता है, तो चिन्ह तो माइनस का आ गया। अब संख्याओं को लिखते हैं, दस बटे तीन इधर है और छः बटे पाँच इधर है, ये हो गया है। अब P की बारी है, P एक बार ये है और तीन बार ये है, तो P की घात होगी चार, गुणा करने पर घातें जुड़ती हैं तो एक और एक और तीन चार। अब Q है, Q तीन बार इधर है और एक बार इधर है, Q भी हो गया चार बार, तो यहाँ पर ये हो गया है। अब बस थोड़ा सा इसको सरल करना है, तो तीन दूने छः, पाँच दूने दस, और ये हो जाएगा माइनस फोर पी की घात चार क्यू की घात चार, ठीक, ओके। और अब हमारे पास है फोर्थ पार्ट, X गुणा x की घात दो गुणा x की घात तीन। और यहाँ पे क्लियर आप देख सकते हैं कि क्योंकि इनकी, इनका आधार एक जैसा है। ध्यान रखना, घातें तभी जुड़ती हैं जब आधार एक जैसा होता है। तो यहाँ पर इनका आधार एक जैसा है, तो ये सभी एक्स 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 है, तो तब घातें जुड़ जाती हैं। तो घातें देखो, इसकी घात एक है, फिर दो तीन चार, तो ये हो गया एक्स घात दो एक तीन तीन छः चार दस। और अगर आप ये नहीं भी लिखते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आप सीधा ये लिख सकते हैं। खैर ये हो चुका है और इस तरह से क्वेश्चन हल हो चुका है। क्वेश्चन नंबर फोर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने पहले इसे सरल करना है और फिर x का मान यहाँ पर पुट करके, x की वैल्यू पुट करके हमें इस व्यंजक का मान ज्ञात करना है और ऐसे ही हमारे पास ये है। तो ए देखो, सबसे पहले तो हमने इसको सरल करना है। तो देखो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ये थ्री एक्स है और ये ब्रैकेट लग गया है, तो इनके बीच में कोई चिन्ह नहीं लिखा है यहाँ पे। तो ऐसी अवस्था में ये गुणा होते हैं, ध्यान रखना। तो हम थ्री एक्स का गुणा पहले इससे करेंगे और फिर इसका गुणा इससे करेंगे। तो जब थ्री एक्स का गुणा इससे होगा तो होगा तीन चौको बारह, और x का गुणा x से होगा तो x दो बार आ जाएगा, x स्क्वायर हो जाता है। अब थ्री एक्स का गुणा माइनस फाइव से करेंगे तो पहले तो चिन्ह लिखेंगे, माइनस आएगा, और तीन पचे पंद्रह, पंद्रह एक्स, समझ गए, और प्लस थ्री ये पहले से लिखा हुआ है तो एज इट इज़ ये आ जाएगा। ये तो हमने क्या किया, अभी इस व्यंजक को सरल किया है। अब फर्स्ट पार्ट देखो, तो x बराबर तीन रखने पर तो व्यंजक हमारे पास क्या है, twelve x square minus fifteen x plus three. तो हमने क्या करना है, x की जगह पे तीन रखना है, ये ध्यान रखना, माइनस पंद्रह एक्स की जगह पे तीन प्लस तीन, ये हुआ बारह गुणा तीन तिया नौ माइनस पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस प्लस तीन, बारह नमे एक सौ आठ माइनस पैंतालीस प्लस थ्री। अब यहाँ पर कैसे हल करते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है कि हम प्लस प्लस वालों को अलग जोड़ते हैं और माइनस माइनस वालों को अलग हिसाब करते हैं। तो प्लस वाले यहाँ पर दो हैं, इनको जोड़ेंगे तो क्या आएगा एक सौ ग्यारह, माइनस वाला केवल एक ही है तो ये आ जाएगा और इसको हल करके आएगा छः, फिर ये बचा दस, छः छियासठ आ गया है और ये हमारा आंसर है पहले पार्ट का। ठीक, अब हमने इसका सेकंड पार्ट करना है, ध्यान रखना अभी ए ही चल रहा है। तो अब हम रखेंगे क्या, x बराबर हाफ। तो x बराबर हाफ रखने पर तो x बराबर हाफ रखेंगे हम, एक बटे दो रखेंगे, तो हमारे पास क्या है, व्यंजक ये है, है ना, ये जो हमने इसे सरल करके लिखा था। अच्छा, तो अब हमने क्या करना क्या है, हमने x की जगह पर एक बटे दो रखना है। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हम एक बटे दो रखेंगे, इस तरह से रखते हैं। अब पहले तो इसको ब्रैकेट को सरल करो, इसको सॉल्व करो, तो एक बटे दो का स्क्वायर करेंगे, एक बटे चार आ जाएगा। ये तो पंद्रह बटे दो है, चार से कटा तीन आ गया। अब यहाँ पर देखो ये तीन है, ये माइनस पंद्रह बटे दो और ये प्लस का तीन। यहाँ प्लस प्लस वाले कौन से हैं, यहाँ प्लस वाला एक ये है, एक ये है, तो क्या हुआ तीन और तीन छः, माइनस वाला केवल अकेला ये है ना। तो इसको अगर हम सरल करें तो क्या होगा, एलसीएम आया दो, छः दूने बारह माइनस पंद्रह, और ये आ गया माइनस तीन बटे दो। समझे? इस तरह से हल हुआ। मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे आपको आया होगा। इसका इससे गुणा कर, जैसे एलसीएम निकालते ही हैं, बेसिक भिन्न तो आपको शायद आता होगा। और आसान तरीका ये है कि इसका इससे गुणा करो, और ये आपने देखा मैंने वही गुणा करके लिख दिया। ओके, तो सेकंड पार्ट का भी आंसर आ चुका है। अभी ए किया हमने, अब हमारे पास बी है, और इसमें जो व्यंजक है पहले वो लिख देते हैं, A A square plus A plus one plus five. पहले तो इसको सरल करना है, तो ए का इससे गुणा करेंगे पहले, है ना। ये ए का इन सबसे गुणा है, लिखा हुआ नहीं है गुणा, लेकिन इस तरह से होता है, जब ब्रैकेट शुरू हो जाता है तो ये गुणा ही होता है। ओके, मान लो कि अगर इनके बीच में चिन्ह होता तो अलग बात है, बट इनके बीच में कोई चिन्ह नहीं है तो फिर गुणा है। ए का गुणा हम ए से ए स्क्वायर से करेंगे तो ए की घात तीन आ जाएगा, जब इसका गुणा इससे करेंगे तो ए की घात दो, और फिर वन से करेंगे तो ए, और ये फाइव एज इट इज़ आ गया है। पहली बात तो ये। अब फर्स्ट पार्ट देखो, यहाँ पर हम, हमने क्या करना है, ए बराबर ज़ीरो रखना है। तो ए बराबर ज़ीरो रखने पर क्या होगा, ओके, तो हमारे पास व्यंजक है ये, इसका ध्यान रखना, ये व्यंजक है हमारे पास।
A cube plus A square plus A plus five, ये क्या होगा? तो हमें लिखना होता है, ठीक है, लिखना चाहिए। ज़ीरो की घात तीन प्लस ज़ीरो की घात दो प्लस ज़ीरो प्लस फाइव, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ हमने ज़ीरो रखा, ये तीनों ज़ीरो हो गए हैं, केवल फाइव हमारा आंसर आ गया है। अब सेकंड पार्ट इसका, सेकंड पार्ट में हमने रखना है ए बराबर वन, तो व्यंजक क्या हो जाएगा? A cube plus A square plus A plus five. तो ए की जगह पे हमने वन रखना है, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ one, one plus one plus one plus five, और ये हो चुका है एट। समझे? थर्ड पार्ट, अब हमने ए बराबर माइनस वन रखना है, ठीक है, ए बराबर माइनस वन रखना है। व्यंजक क्या हमारे पास? A cube plus A square plus A plus five. A की जगह पे माइनस वन रखना है, तो minus one cube plus minus one square plus minus one plus five. Minus one cube minus one होता है, है ना। ये ध्यान रखना कि कभी भी माइनस हमारे पास हो, उसकी घात अगर कोई सम संख्या हो, सम संख्या मतलब दो चार छः आठ, तो ये प्लस हो जाता है। और अगर माइनस की घात विषम संख्या हो, कोई नेगेटिव कोई चीज़ है, माइनस में कुछ भी है, उसकी घात विषम संख्या हो, तो वो चीज़ माइनस होती है। तो यहाँ पर विषम संख्या है घात में तो माइनस वन आएगा, और ये सम संख्या है तो ये वन आ जाएगा, ये फिर माइनस वन है और ये प्लस फाइव है। यहाँ पर क्या करते हैं, प्लस प्लस वालों को अलग हिसाब करते हैं, माइनस माइनस वालों को अलग हिसाब करते हैं। प्लस प्लस वाले ये दो हैं तो ये हुआ छः, और माइनस माइनस वाले ये दोनों हैं, ये हुआ माइनस का दो, तो छः माइनस दो हुआ चार, और ये हमारे इस पार्ट का आंसर आ चुका है। ओके, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है और हमने यहाँ इन्हें आपस में जोड़ना है। तो ऑब्वियसली आप देख सकते हैं कि पहले इनका गुणा करना है आपस में और फिर इन्हें जोड़ना है, और ऐसे ही हर एक पार्ट में है इस क्वेश्चन के। तो चलिए ए पार्ट करते हैं सबसे पहले। तो हमारे पास है P into P minus Q, है ना, फिर इसको जोड़ना है Q गुणा क्यू माइनस आर से, और फिर इसको जोड़ना है आर गुणा आर माइनस पी से। तो ये मल्टी गुणा होता है, ठीक है, ब्रैकेट जब इस तरह से लगता है गुणा होता है। अब पी का गुणा पी से करेंगे तो पी का स्क्वायर आएगा, क्योंकि अब पी दो बार हो गया है, आपस में गुणा हो गया है तो पी स्क्वायर, और पी का गुणा जब क्यू से करेंगे तो पी क्यू हो गया है, ऐसा होता है, ठीक है। इसका दोनों से, फिर इसका दोनों से करेंगे, क्यू का गुणा क्यू से करेंगे तो ये क्यू स्क्वायर आ जाएगा, और क्यू का गुणा आर से होगा तो माइनस आएगा, क्योंकि प्लस माइनस का माइनस होता है, और क्यू का आर से गुणा करेंगे तो क्यू आर होगा, आर का गुणा आर से करेंगे तो ये आर स्क्वायर होगा, और फिर आर का पी से करेंगे तो आर पी, और ये आ चुका है। आप चाहो तो पहले लिख सकते हो पी स्क्वायर, फिर क्यू स्क्वायर, फिर आर स्क्वायर, फिर माइनस पी क्यू, फिर माइनस क्यू आर, फिर माइनस आर पी। ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लगता है तो आप इस पे छोड़ सकते हो। अब B part, two x z minus x minus y plus two y z minus y minus x. अब इसका गुणा इससे करेंगे, फिर इसका गुणा इससे करेंगे, और इसका गुणा इससे वही, और बाद में फिर हमें जोड़ना है। तो टू एक्स का गुणा z से करेंगे तो टू एक्स जेड हो जाएगा, फिर ये माइनस आएगा। अब टू एक्स का गुणा एक्स करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि अब एक्स दो बार आ चुका है, फिर माइनस आएगा टू एक्स वाई। अब यहाँ पे टू वाई जेड है, यानी टू वाई का पहले जेड से गुणा करेंगे तो टू वाई जेड आ जाएगा, फिर टू वाई का गुणा वाई से करेंगे तो टू वाई स्क्वायर है ना, और माइनस का, फिर टू वाई का गुणा एक्स से करेंगे तो माइनस टू वाई एक्स। अब यहाँ पर कुछ कट रहा है, कुछ प्लस माइनस हो रहा है, देखते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करेंगे कि ये चर और ये चर एक जैसा है, एक्स वाई वाई एक्स एक ही बात होती है, तो उनका आपस में हिसाब किताब हो जाएगा, जोड़ घटाना जो भी हो जाएगा, लेकिन बाकियों का नहीं होगा, क्योंकि बाकी कोई भी एक समान उनमें चर नहीं है। तो यहाँ पे एक काम करते हैं, सबसे पहले तो लिखते हैं ये वाला माइनस टू एक्स स्क्वायर, फिर टू वाई स्क्वायर, और उसके बाद अब क्या लिखें, अब यहाँ पर बाकियों को लिख दो। तो चलो पहले इसको लिख देते हैं एक्स वाई वाले को, तो minus two x y minus two y x, तो दोनों, दोनों माइनस के हैं, दोनों जुड़ जाएंगे, तो माइनस का चिन्ह आएगा वैसे, लेकिन जुड़ जाएंगे वो, और ये आ जाएगा। ये हो गया है। अब क्या बचा, अब लिख देते हैं प्लस टू वाई जेड, और फिर प्लस टू एक्स जेड। तो ये अगर आप ये सोचो कि सर अगर हमने आगे पीछे लिख दिया तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं तो नहीं होगी, नो, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो इसको यहाँ पे लिख दो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, बस उनके आगे के चिन्ह सही होने चाहिए, वो नहीं चेंज होने चाहिए। खैर, बट ये देखने में अच्छा लगता है कि पहले स्क्वायर वाले सारे लिख दिए हैं, जैसे मैंने यहाँ पे किया था ना कि पहले स्क्वायर वाले एक साथ लिख दिए, बाकियों को अलग लिख दिया है, मतलब बाकियों को उसके बाद लिख दिया है, इस तरह से एक ऑर्डर में लगता है। तो ये इसका आंसर आ चुका है। ओके, तो ये दोनों हो चुके हैं। अब सी पे आते हैं, तो इसमें किसमें से क्या घटाना है, तो four L ten N minus three M plus two L, इसमें से घटाना है क्या, three L into plus five N, है ना। तो क्वेश्चन में लिखा है कि इसमें से ये घटाओ, हमने ये लिख दिया है, पर पहले ब्रैकेट को हल करेंगे, हम ब्रैकेट ये खोलेंगे तो फोर एल का गुणा पहले इससे करेंगे तो क्या होगा, चालीस एल एन, फिर इसका गुणा इससे करेंगे तो माइनस बारह एल एम, और फिर इसके साथ करेंगे तो होगा चार दूने आठ एल, अब दो एल दो बार है तो एल स्क्वायर आ जाएगा। ओके, अब इसका गुणा इन तीनों से करेंगे तो ध्यान रखना ये माइनस थ्री एल है तो माइनस का इसका ध्यान रखना, तो माइनस थ्री एल का गुणा एल से होगा तो माइनस थ्री एल स्क्वायर आ जाएगा। ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो प्लस माइनस का माइनस होता है, इसलिए यहाँ पर माइनस आया है। अब इसका गुणा करेंगे इससे तो माइनस माइनस का हो गया प्लस तीन चौको बारह एल एम, और फिर माइनस प्लस का होगा माइनस तीन पच्चे पंद्रह एल एन, यहाँ तक ठीक है। अब देखो एल एन ये है और एल एन ये भी है, तो ये आपस में इनका जोड़ घटाना हो जाएगा, जो भी होगा हो जाएगा। यहाँ पर है 40 प्लस का और यह है 15 माइनस का, तो 40 में से 15 गया, बच्चा 25 और बड़े का चिन्ह आता है यानी प्लस का चिन्ह आएगा, तो ये एल एन हो जाएगा। बात समझ आई? ओके, अब यहाँ पर आ, वैसे अगर हम स्क्वायर वाला पहले लिखते तो अच्छा लगता, क्योंकि ये भी एल स्क्वायर है, ये भी एल स्क्वायर है, तो ये आपस में हिसाब किताब हो जाएगा। आठ में से तीन गया पाँच, तो फाइव एल स्क्वायर बचा, तो ये पहले लिख देते हैं फाइव एल स्क्वायर प्लस पच्चीस एल एन, तो इनका हिसाब हो गया है। अब बचा क्या, ये ये एल एम है और ये भी एल एम है, और एक प्लस का है एक माइनस का है, बिल्कुल एक जैसा है, और एक प्लस का एक माइनस का, तो कट जाते हैं, ये ध्यान रखना। तो बारह एल एम प्लस का बारह एल एम माइनस का कट गए हैं, तो बेसिकली हमारा आंसर ये आ गया। इसको थोड़ा बीच में लिख देते हैं ठीक से।
ये इसका आंसर आ चुका है। ओके, तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। अब इसका सी, सी पार्ट हो गया, अब डी पार्ट है। तो डी पार्ट हमारे पास है कि इसमें से हमने घटाना है इस पूरे को। ओके, तो देखो किस तरह से लिखेंगे हम यहाँ पे इसे। तो यहाँ पे इसमें से हमने इस पूरे को घटाना है, तो एक काम करते हैं, इस पूरे को पहले तो एक ब्रैकेट में हम लिख देंगे। आई मीन टू से अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले जिसमें से घटाना है उसको पहले लिखते हैं, और जिससे घटाना है वो अब यहाँ पर आ जाएगा three A A plus B plus C minus two B. Okay, अब इसका गुणा पहले तीनों से हम करेंगे एक एक करके। तो ए से गुणा करेंगे तो minus four A C, A C लिखो या सी ए लिखो, बात एक ही है। अब फिर इसका गुणा इससे होगा तो प्लस होगा, प्लस फोर सी बी या बी सी, एक ही बात है। फिर इससे करेंगे तो दोनों सी हैं तो गुणा करके घातें जुड़ जाएंगी, यानी दो सी हैं तो ये सी स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे पहले ब्रैकेट को हल करेंगे, ये सीधे ये ब्रैकेट हटा मत देना, ये एक साथ है क्योंकि हमने इसे घटाना है तो इसे ये एक साथ है, तो पहले इसको हल करेंगे। तो यहाँ पे थ्री ए का पहले इन तीनों से गुणा करेंगे तो ये होगा थ्री ए का इससे गुणा किया तो ये स्क्वायर आ गया, फिर इससे गुणा करेंगे तो ये थ्री ए बी आ गया, इससे गुणा करेंगे तो ये थ्री ए सी आ गया है, ठीक है। अच्छा, अब इसका गुणा तीनों से करते हैं, माइनस टू बी का ए से गुणा करेंगे तो माइनस टू बी ए आ जाएगा, इससे गुणा करेंगे तो माइनस माइनस का होगा प्लस, तो ये हो जाएगा प्लस टू, अब बी दोबारा तो बी स्क्वायर आ जाएगा। अब इसका गुणा इससे करेंगे तो minus two B C minus two B C, ठीक है, ओके। और अब देखो ये ब्रैकेट के अंदर थोड़ा सरल हो सकता है क्या, कुछ कट रहा है, कुछ ऐसा हो रहा है, ए बी ए सी, हाँ ये हल हो जाएगा, ये और ये। तो चलो पहले इसको करते हैं, ठीक है, बाकी सब एज इट इज़ लिख देते हैं। Minus four C A plus four C B plus four C square.
अच्छा अभी ये ब्रैकेट रहने देते हैं। थ्री ए स्क्वायर माइनस, अब ये three A B and two B A, B A A B एक ही बात है तो ये आपस में प्लस माइनस हो जाएंगे, एक ही चर वाले प्लस माइनस होते हैं जैसे मैंने आपको बताया था। तो थ्री ए बी में से टू ए बी ए को माइनस करेंगे तो एक ए बी आएगा और ये प्लस का आएगा क्योंकि बड़ा चिन्ह प्लस का है, बाकी उतर जाएगा। तो बाकी थ्री ए सी मैंने ऐसे लिख दिया है एज इट इज़, और प्लस टू बी स्क्वायर ये भी आ जाएगा और टू बी सी माइनस का है वो भी एज इट इज़ आ जाएगा। और अब खोलेंगे हम ये ब्रैकेट ये वाला, तो यहाँ पर ये तो खैर फिर से हम एज इट इज़ उतार देंगे ब्रैकेट। अब क्योंकि माइनस बाहर है तो माइनस का जब सबसे गुणा ये अंदर गुणा होगा तो सारे चिन्ह बदल जाएंगे, तो यहाँ पर सभी जो प्लस में है माइनस बन जाएंगे और माइनस वाले प्लस बन जाएंगे। तो थ्री ए स्क्वायर माइनस हो गया, minus A B minus three A C minus two B square, और ये माइनस का है तो प्लस हो जाएगा, ये ये ध्यान रखना, ठीक है। अब चलो अब एक ऑर्डर में लिखते हैं, तो सबसे पहले तो स्क्वायर वाला लिखते हैं। तो सबसे पहले ये लिखो माइनस थ्री ए स्क्वायर, फिर लिखो B square minus two B square, फिर C square plus four C square, ये हो गया। अब ए बी किधर है, तो ए बी है एक ये और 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 कोई नहीं है, तो ये आ जाएगा माइनस ए बी। अब बी सी वाला कौन सा है यहाँ पे, तो बी सी एक ये है, ये तो हो चुका है। अब कौन कौन से हैं, एक ये है और एक ये है, इनका आपस में हिसाब किताब हो जाएगा क्योंकि बी बी सी सी भी बात एक ही है। तो टू बी सी है फोर सी बी है, तो ये प्लस हो जाएंगे, सिक्स आ जाएगा, चार और दो छः बी सी। और अब ए सी या सी ए वाले, तो यहाँ पर एक ये है, ठीक है ना, ये हो चुका है, ये हो चुका है, और अब कौन कौन से हैं जिनका आपस में हिसाब होगा, एक ये और एक ये। तो सी ए और ए सी बात एक ही है, इसीलिए इनका आपस में हिसाब किताब हो जाएगा, यानी जोड़ घटाना जो भी होगा। तो माइनस फोर माइनस थ्री, ये माइनस सेवन होता है, तो माइनस सेवन, और सी ए लिखो या ए सी लिखो बात एक ही है। तो ये आ चुका है और इस तरह से ये आंसर आ गया है। ओके, और इसी के साथ ये प्रश्नावली समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इसके सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे। इस चैप्टर के बाकी वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।